हेलो रिमस्कार दोस्तों मैंने सोचा कि इससे पहले कि इस सीजन का सारे आम मार्केट से गायव हो जाए क्यों ने हम इंजॉय करें बिल्कुल नाचुरल फ्लेवर वाला मैंगो ऐसक्रीम तो आज में बिना रही हूं मैंगो ऐसक्रीम इसके लिए मैंने आप लिया है दो मैंग मैंगो मुझे बहुत ज्यादा पसंद है थे बहूं हुश्कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है तो पहले मैं इसको छिलका निकाले जीह और इसके छिलका निकालने के बाद शारी पनको एक एककर बाहर कर लोंगे पल्प को बाहर करने के बाद कुछ इस तरह का दिख रहा है और अब चलते हैं नेक्स प्रोसेस में एक जार लिया है और एक मेजरिंग कप जिसमें हाफ मेजरिंग कप शुगर में डाली हूँ और इसे अब मैं बनाओगी पाउडर थोड़ से ब्लेंड करने के पाद बहुत ही अच्छा पाउडर बनके तयार हो गया है तो अब इसमें आट करूँ मैं मैंगो पाल्प में अब आट करूँगी आधा कप दूद बिल्कुल नॉर्मल टेंपरेचर पे और अब इसे करूँगी ब्लेंड मैं इसे थोड़ा से रु अब इसमें आट करूँ कुछ और चीजें जैसे जितना चीनी लिया था मैंने उतना ही ले रही हूं मिल्क पाउडर और साथ में आट कर रही हूं अमूल का फ्रेश क्रीम मैं लगवग 100-150 एमिल फ्रेश क्रीम में आट करूँगी आप चाहें तो थोड़ा जादा आड़ कर और बचा हुआ दूट डाल दूँगी यानि कि आधा कप और अब इसे मुझे एक से डेर मीना तक प्रेंट करना है स्लोली और इसके बाद मुझे मिलेगा इस तरह का क्रीमी टेश्य वाला फाइनल रिजॉल्ट देगे है ना कितना कमाल का अब इसे हम डाल देंगे एक एर तेस्टी होगा बहुत ही अच्छी कुश्पू है बहुत अच्छा रिजल्ट आया साथ में कुछ मैंगो पल्पी आट कर रही हूं ताकि जब हम स्कूप करे तो एक एक बाइट में मैंगो का पल्प भी आया हमारे मुझे और तब बहुत जादा मजाएगा और अब इसके ल रहा हमारा फाइनल मैंगो आइसक्रीम बन के तयार हो चुका है मेरे फैमली में सबको बहुत पसंद आया है आप ही ट्राइ कीजिए पसंद आयो यह रेसिपी और वीडियो तो इसे लाइक कीजिएगा और हाँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मिलोंगी ने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाए